So after that Androcles oh please don't eat me now तो जब Androcles ने <clears throat> इस लाइन के पैर से ये बड़ा सा कांटा निकाल दिया तो उसके बाद उसको लगा कि जो चीख निकल गई लाइन को, क्योंकि उसने कांटा निकाला उस टाइम, थोड़ा चीखा ये लाइन तो Androcles को लगा कि ये शायद मुझे खाना जाए। तो वो कहता है उसको मेहरबानी करके मुझे ना खाओ। Instead of biting Androcles the lion gently licks his face. तो Androcles को बाइट करने के बजाय Androcles को बाइट करने खाने या उसको काटने के बजाय लाइन जो है वो लिक करता है उसके फेस को, यानी कि अमिस फेशन बुथिस कुस शेर कमिस एंड्रोक्लस। That was ugh, sweet, not very hygienic. Though I suppose I will get some water from the stream to wash your wound. तो Androcles जो है जब ये लिक करता है लाइन इसके फेस को, ये कहता है उफ, हाँ इस करन उफ, that was not hygienic. तो ये कोई हेल्दी लिक नहीं था। Okay, I suppose I will get some water from the stream to wash your wound. Okay, तो ये सोचता है कि चलो आ, आ, मैं क्या करूँगा, मैं थोड़ा पानी लाऊँगा, जो नदी है वहाँ से पानी लाऊँगा और इसका जो ये ज़ख़म है जो मैंने कांटा निकाला तो उसकी वजह से जो ये ज़ख़म आ गया इसमें वो धोऊँगा। तो Androcles get some water and wash the lion's bleeding paw. Okay, paw हो गया ये। ओके, तो Androcles पानी लाता है स्ट्रीम से और इसका ये जो ज़ख्मी पंजा होता है इसको धोता है Androcles. Here it is washed, you will be all right now. The lion licks Androcles one last time as if to say thank you. Then it limps off the jungle. Suddenly, limp means so लंगड़ के चलना है। Suddenly Androcles heard his master's voice, enter master with six strong soldiers. अब जब इसने इसको ये ये पा ये इसका ये पंजा धोया, अब ये कहता है लाइन एंड्रोक्ल, अब ये लाइन जो है ये एक दफ़ा फिर से लास्ट बारी Androcles को लिक करता है फेशन छुस जन तो लास्टिक लटि, तो उसके बाद ये लिम्प करता है जंगल में, उसके बाद ये वापस ये शेर चला जाता है जंगल में लंगड़ते हुए। ओके, इसी दौरान Androcles जो है अपने मालिक अपने मास्टर की आवाज़ सुनता है। तो इसका मास्टर जो है वो जंगल में आ जाता है, छः सोल्जर्स इसके साथ होते हैं। Master to the soldiers that is him, go and tie up him. Master कहता है अरे यही वो बागी है Androcles, यही जो बागा था यही वो बागी है, जाओ मेरे सोल्जर्स इसको पकड़ो, इसको बांध कर लाओ। Soldiers grab Androcles and tie up him with ropes ropes. Soldier जो है वो Androcles को ग्रैब करते, उसको जकड़ते हैं, हाँ, और उसको क्या रस्सियों से बांध करके बांध करते हैं।
Master to Androcles, you thought you would escape, didn't you? Nobody escapes from me. Master ने उसको कहा घुर्राते, अरे क्या तुम्हें क्या लगा तुम भाग जाओगे? हाँ ओके, क्या तुमने नहीं सोचा था कि तुम भाग जाओगे? यही सोचा था। Nobody escapes from me, मुझसे कोई नहीं भागता, भागना चाहे भी तो। The man take Androcles to the city and throw him into a prison. Okay, तो ये जो इसके गार्ड्स होते हैं सारे के सारे, ये इसको शहर में ले जाते हैं और एक प्रिजन यानी कि जेल में बंद कर देते हैं। सीन थर्ड एट स्टेडियम। अब जो सीन थर्ड है ये स्टेडियम में आता शिफ्ट होता है। पहला सीन कहाँ था अगर हम देखेंगे तो सीन फर्स्ट था एक फील्ड में, ओके, उसके बाद हम सीन सेकंड देखते हैं जंगल में, और अब तीसरा सीन जो है स्टेडियम में। यानी कि अगर आपने फिल्म देखी होगी, जब भी कोई एक्टर अपने घर वालों के साथ होता है, वहाँ पे मकान होता है, घर की चीज़ें होती हैं और घर का अंदरूनी जो पार्ट होता है वो दिखाया जाता है। अब अगर एक्टर बाहर लड़ने जाए, ओके, तो वहाँ पे भीड़ भाड़ होती है ताकि सीन को अट्रैक्टिव करने के लिए, ओके। इसी तरह से ये अब जो ये तीसरा सीन है ये स्टेडियम में शुरू होता है। Okay, Emperor and the citizens are sitting in the pavilion. A cage has been placed at the center of the ground. A huge and hungry lion is roaring and roaming free inside the cage. Enter a few guards with Androcles. The guards open the gate of the cage and push Androcles inside. The door is slammed and shut in Androcles' back. The crowd claps and cheers. Okay. अब होता यूँ है कि जो ये Androcles को जब लाया जाता है तो इसको आ, इसको लाया जाता है स्टेडियम में। वो कि सबसे पहला जो सीन है जो हम देखते हैं वहाँ पे एम्परर होता है, बादशाह होता है, और वहाँ पे बहुत सारे जो सिटीजन्स होते हैं वहाँ के रहने वाले, ओके, उस इलाके की। In the pavilion, pavilion means मतलब तमाशाई गियर, जो यम ज़न आसान आन कुनत बिहत वुचन तमाश, ओके। तो बीच में स्टेडियम में क्या होता है, एक केज, एक बहुत बड़ा केज, यानी कि केज मीन्स गो बोड़ बार पिंजरा, ओके। तो वहाँ पे उसमें एक शेर को डाल दिया गया हुआ होता है जो कि घुर्राता हुआ होता है उस केज में, इधर से उधर, उधर से इधर, ओके, वो बहुत भूखा हुआ होता है। तो इसी बीच जो है ये गार्ड्स लाते हैं किसको, Androcles को, ओके, और Androcles को उठाते हैं और फेंक देते हैं इसी केज में, इसी पिंजरे में, जिसमें कौन होता है, ये भूखा शेर। और स्लैम कर, स्लैम मीन्स जोर से धड़ से उसको ऊपर, पहले ऐसे, मतलब अगर ये मानो कि यह है उसका दरवाज़ा केज का, ये ऐसे खोलते हैं क्या, मिसाल इत कच यम तुलान तो बरान अमिस इत कथ अंदर कुनथ Androcles इत पे ब्रुक ना अंदर, पत ये दरवाज़ यिवान बेय इत कथ लाइन डन करित, हाँ, बहुत ज़बरदस्त शोर के साथ, आवाज़ के साथ ये नीचे गिरता है। अब जब ये जो Androcles है इसको फेंकते हैं किसमें, अमिस ژھٕنان कत मज, पिंजरस मज त्रٲوِथ। The crowd claps and cheers, crowd ति ٲस तति यिहै بیاکلٕے, तिमो तुल तो करिख चीयर्स, दोपुख वुचो सा वۄنۍ क्या बनि, ओके। अच्छा।